हेलो दोस्तों, आज का ये वीडियो tata tiago ev के बारे में है, जिसमें आपको सारी जानकारी मिलेगी और साथ ही ये मेरा youtube पर पहला वीडियो है, तो जानकारी अच्छी लगे तो लाइक share एंड subscribe जरूर करें। जैसा कि आप जानते हैं कि टाटा मोटर्स अब tata tiago ev launch करने जा रहा है, जिसकी प्री टेन थाउजेंड बुकिंग लगभग दस अक्टूबर तक थी, जिसमें स्टार्टिंग दस हज़ार कस्टमर्स के लिए जो प्राइस अभी बताए गए हैं वही रहने वाले हैं। इसके बाद के कस्टमर्स के लिए ये प्राइस डिफरेंट होंगे। tata tiago ev के लिए लगभग तीन महीने की वेटिंग चल रही है, तो पहली tata tiago ev आपको लास्ट दिसंबर या स्टार्टिंग जनवरी में देखने को मिलेगी। tiago ev में लगभग पाँच कलर देखने को मिलेंगे। पहला है टील ब्लू, दूसरा डेटोना ग्रे, तीसरा ट्रॉपिकल मिस्ट, चौथा प्रिस्टीन वाइट, पांचवा मिडनाइट प्लम। tiago ev दो बैटरी पैक के साथ आने वाली है, जिसमें पहली बैटरी 19.2 किलोवाट एसी की होगी और दूसरी बैटरी 24 किलोवाट एसी की होगी। 19.2 kilowatt AC battery pack Tiago EV की कीमत लगभग साढ़े आठ लाख रुपए होगी, जो कि बेस प्राइस है, और 24 किलोवाट एसी के साथ आने वाली tiago ev लगभग दस लाख रुपए की होगी, जो कि इसका बेस प्राइस है। 19.2 किलोवाट बैटरी के साथ आने वाली tata tiago ev में आपको स्लो चार्जर देखने को मिलेगा, जो कि 3.3 किलोवाट एसी का है, जिसमें आपको दो मॉडल देखने को मिलेंगे। पहला मॉडल है एक्सी, जिसकी कीमत होगी लगभग साढ़े आठ लाख रुपए, और दूसरा मॉडल होगा एक्सटी, जो कि होगा नौ लाख दस हजार रुपए के आसपास। इसमें आपको सिर्फ दो मॉडल ही देखने को मिलेंगे। 24 किलोवाट के साथ आने वाली tiago ev में आपको दोनों चार्जर मिलेंगे, जो कि एक फास्ट होगा एक स्लो होगा। स्लो चार्जर 3.3 किलोवाट एसी का होगा और फास्ट चार्जर 7.2 किलोवाट एसी का होगा। इसमें आपको टोटल पांच वेरिएंट देखने को मिलेंगे। 3.3 के साथ में आपको इसमें एक्सटी वेरिएंट मिलेगा, एक्सजेड प्लस वेरिएंट मिलेगा और XZ प्लस टेक लक्स मिलेगा, जिसमें एक्सटी की कीमत होगी नौ लाख निन्यानवे हज़ार, एक्सजेड प्लस की कीमत होगी दस लाख अस्सी हज़ार और XZ प्लस टेक लक्स की कीमत होगी ग्यारह लाख तीस हज़ार रुपये, जिसमें एक्सजेड प्लस और XZ प्लस टेक लक्स में पचास हज़ार का डिफरेंस होगा। साथ ही 7.2 किलोवाट एसी के चार्जर के साथ में आपको दो मॉडल देखने को मिलेंगे, एक्सजेड प्लस और XZ प्लस टेक लक्स। इसमें सिर्फ दो ही वेरिएंट आएंगे। अगर आपको फास्ट चार्जिंग लेनी है तो इसमें आपको सिर्फ दो मॉडल ही आएंगे, एक्सजेड प्लस और XZ plus tech lux. XZ plus की कीमत होगी ग्यारह लाख तीस हज़ार रुपये, XZ प्लस टेक लक्स की कीमत होगी ग्यारह लाख अस्सी हज़ार रुपये। tiago ev में एक्सजेड प्लस और XZ प्लस टेक लक्स में लगभग पचास हज़ार का डिफरेंस है, जिसमें आपको push start button, leather seat और स्टीयरिंग व्हील कवर यही प्रोवाइड होगा। अगर आप XZ प्लस टेक लक्स आप लेना चाहते हैं तो ये पचास हज़ार आपको एक्स्ट्रा पे करने होंगे, जिसमें आपको पुश स्टार्ट बटन, एक लेदर सीट और स्टीयरिंग व्हील कवर भी मिलेगा। अब बात करते हैं चार्जिंग टाइम के बारे में। जो स्लो चार्जर है 3.3 किलोवाट का, वो लगभग आपकी tiago ev की बैटरी को लगभग आठ घंटे में चार्ज कर देगा, और फास्ट चार्जर 7.2 किलोवाट एसी का tiago ev को लगभग साढ़े तीन घंटे में चार्ज कर देगा। अब बात करते हैं tiago ev की range के बारे में। 24 किलोवाट की बैटरी पैक के साथ में आपको 315 किलोमीटर की range मिलेगी और 19.2 किलोवाट की बैटरी पैक के साथ आपको 250 किलोमीटर की range मिलेगी, जो कि कंपनी क्लेम करती है। बाकी थोड़ा बहुत आपके चलाने के ऊपर भी डिपेंड करेगा कि आप इससे कितनी डिस्टेंस ले पा रहे हैं। अब थोड़ा सा कंपेयर करते हैं tata tiago ev को टाटा टियागो पेट्रोल से। tata tiago ev 1000 किलोमीटर में लगभग आपके ग्यारह सौ रुपये के आसपास की बिजली लेगी, जबकि tata tiago पेट्रोल 1000 किलोमीटर चलने पर आपका साढ़े सात हज़ार रुपये का पेट्रोल लगेगा, जिसमें आपको कम से कम चौंसठ सौ रुपये का फ़ायदा है। tata tiago ev एक टाइप से बेस्ट ऑप्शन है इन फ्यूचर के लिए। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी जानकारी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। जल्दी tata tiago ev का review भी लेकर आएंगे हम, तो चैनल को subscribe जरूर करें।